So hello friends, welcome to the channel. Hope you all are doing absolutely fine. So friends, आज की वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ इंडिया के मोस्ट पॉपुलर यूनिवर्सिटी यानी कि amity university के बारे में। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा बिकॉज आज की वीडियो में मैं आप लोगों को डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन देने वाली हूँ amity university के scholarship से रिलेटेड। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्द से जाके इस वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड वहीं मेरे चैनल को Subscribe करना मत भूलिएगा ताकि आप लोगों को time to time Amity University से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। फ्रेंड्स, नोएडा के amity university के बारे में सबको पता है कि ये कितना पॉपुलर यूनिवर्सिटी है एंड इंडिया में ज्यादातर स्टूडेंट्स का एक ही ड्रीम होता है कि वो लोग amity university से अपना कोर्स कंप्लीट करें। तो इसीलिए आज की वीडियो में मैं उन स्टूडेंट्स को बताना चाहती हूँ कि कैसे आप लोग amity university में scholarship के लिए अप्लाई कर सकते हैं। scholarship के बारे में जानने से पहले चलिए हम लोग ओपन कर लेते हैं amity university के ऑफिशियल वेबसाइट को। सो फ्रेंड्स, ये है amity university की ऑफिशियल वेबसाइट। सबसे पहले हम लोग एडमिशन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद हमें काफी सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे जिसमें कि हम लोग amity scholarship के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। एक बार जैसे ही हम लोग scholarship के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने कुछ ऐसा पेज ओपन होगा एंड अगर हम थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे हमें जो है scholarship से related for Noida campus and for other campus का ऑप्शन मिलेगा। जैसा कि आज की वीडियो में मैं आप लोगों से बात करने वाली हूँ नोएडा कैंपस के बारे में, तो हम लोग जो फर्स्ट थ्री ऑप्शंस है इनके बारे में बात करेंगे आज की वीडियो में, जहां पे हम लोगों को देखने को मिल रहा है direct admission, scholarship based on CUET 2023 and scholarship का ऑप्शन। चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं amity university के डायरेक्ट एडमिशन के बारे में कि किस तरीके से स्टूडेंट्स जो है वो अंडर ग्रेजुएट कोर्स के लिए डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हैं amity university में। इस कॉलेज में डायरेक्ट एडमिशन लेने के लिए थोड़े बहुत टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, तो चलिए उनके बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहला पॉइंट है कि स्टूडेंट सिक्योरिंग 80% मार्क्स, यानी कि जिन भी स्टूडेंट्स ने ट्वेल्थ क्लास में 80% मार्क्स स्कोर किया है, that to be from CBSE, ICSE board से, तो उन लोगों को सिलेक्शन टेस्ट देने की जरूरत नहीं है। उनका जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो एग्जेम्प्ट हो जाता है, उनका डायरेक्ट एडमिशन हो जाता है जिस भी कोर्स में उन्हें एडमिशन लेना है। देन जो भी स्टूडेंट्स इंटीग्रेटेड लॉ प्रोग्राम में एडमिशन लेना चाहते हैं तो उनकी भी डायरेक्ट एडमिशन होता है on the basis of CLAT score. Next most important thing कि जो ये आपका डायरेक्ट एडमिशन का प्रोसेस है ये कुछ कोर्सेज पे अप्लाई नहीं होता है, जैसे कि आर्किटेक्चर, डिजाइन, एजुकेशन। स्क्रीन पे आप लोगों को सारे कोर्सेज देखने को मिल जाएंगे। तो ये वो कोर्सेज हैं जिसमें डायरेक्ट एडमिशन की फैसिलिटी स्टूडेंट्स को नहीं दी जाती है। एट द एंड आप लोगों को ये भी बताया गया है लास्ट पॉइंट में कि जो आपका एग्रीगेट परसेंटेज है वो किस बेसिस पे कैलकुलेट किया जाता है। इसमें English and three academic subjects को जो है वो इंक्लूड किया जाता है। कंपल्सरी सब्जेक्ट्स होते हैं physical education, fine arts and performing arts को छोड़ के जो भी आपके कंपल्सरी सब्जेक्ट्स होते हैं, मेन सब्जेक्ट्स होते हैं, उसको इंक्लूड किया जाता है। नेक्स्ट अब अगर बात करें scholarship on the basis of CUET 2023 for under graduate courses. तो यहाँ पे आप लोग स्क्रीन पे टेबल देख सकते हैं कि एक टैबुलर फॉर्म में आपको scholarship, twelfth class percentage and CUET percentage score given है कि आप लोगों को हंड्रेड परसेंट scholarship तब दी जाएगी जब आपके ट्वेल्थ में एट्टी फाइव परसेंट से अबव के मार्क्स हैं एंड अगर आपका सीयूईटी स्कोर नाइन्टी फाइव परसेंट है देन फिफ्टी परसेंट पे आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं कि क्या ट्वेल्थ एंड क्या सीयूईटी को स्कोर होगा। देन अगर आप लोग इस टेबल के नीचे देखेंगे तो नीचे आप लोगों को बोल्ड पॉइंट्स देखने को मिलेंगे जिसमें कि ये बताया गया है कि हंड्रेड परसेंट scholarship जो है it is not applicable for all the bachelor program, जैसे कि साइकोलॉजी एंड बीटेक सीएससी के सारे बैचलर प्रोग्राम्स में हंड्रेड परसेंट scholarship जो है वो एप्लीकेबल नहीं है। आफ्टर दैट ये जो scholarship टेबल है ये बी फार्मा प्रोग्राम के लिए भी एप्लीकेबल नहीं है। अगर आप लोग बी फार्मा के लिए अप्लाई करते हो तो वहां पे ये scholarship जो है ये वैलिड नहीं माना जाएगा। नेक्स्ट अगर बात करें इनके scholarship के बारे में, that is scholarship in graduate program. Under graduate program की scholarship मैंने ऊपर बता दी थी अभी। अब यहाँ पे आपको ग्रेजुएट scholarship प्रोग्राम्स बताई जा रही है। यहाँ पे भी आप लोग देख सकते हैं scholarship cum fast track admission test है। यहाँ पे scholarship and eligibility criteria given है, टेबल आप लोग देख सकते हैं। तो ये हंड्रेड परसेंट फिफ्टी परसेंट scholarship पे एलिजिबिलिटी देख लो। आफ्टर दैट नीचे आप लोगों को देखने को मिलेगा scholarship for BTech program. BTech program का scholarship जो है वो जेई स्कोर के ऊपर बेस्ड होता है, सबको पता है। जेई एंड आपके ट्वेल्थ क्लास कोर्स को जो है वो मैटर करता है यहाँ पे। देन अगर आप लोग और नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को scholarship in post graduate program के बारे में भी गिवन है। पोस्ट ग्रेजुएट के बाद यहाँ पे आता है scholarship for sports person, that is sports scholarship आता है, जो कि हर एक कॉलेज हर एक यूनिवर्सिटी में कंपलसरी है। हर एक यूनिवर्सिटी एंड कॉलेज में स्टूडेंट्स को स्पोर्ट्स scholarship प्रोवाइड करना मैंडेटरी है। यहाँ पे आप लोग अगेन टेबल देख सकते हैं। टेबल में क्लियरली मेंशन किया गया है कि scholarship कितनी परसेंटेज की होगी, कैटेगरी ऑफ प्लेयर क्या है, इंटरनेशनल खेल रहा है, नेशनल प्लेयर है, एंड आफ्टर दैट आपका क्राइटेरिया क्या है scholarship की। तो ये सारी चीज़ें टेबुलर फॉर्म में मेंशन की है जिससे कि काफ़ी इजीली स्टूडेंट्स जो है वो अंडरस्टैंड कर सकते हैं। एट लास्ट इसमें आता है मातृ scholarship. This scholarship is for ward of deceased soldier. Deceased soldier के चिल्ड्रन के लिए ये scholarship है। यहाँ पे अगेन क्राइटेरियाज हैं, इनको ध्यान से पढ़ लेना। एंड एक और इम्पोर्टेंट चीज़ मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ कि जो भी मैंने आप लोगों को अभी तक इस scholarship के क्राइटेरिया एंड scholarship के कैटेगरीज अभी बताई हैं, ये सिर्फ और सिर्फ amity university के नोएडा कैंपस के बारे में है, नोएडा कैंपस से रिलेटेड है। At the end if you like this video don't forget to the like button and do subscribe to my channel.